परीवार के जब पैचान पत्र सबके बनवाने के लिए परदेश सरकार जो है, अनरोध करती जा रही है, लेकिन बावजुद उसके जब साइट में लात और जा सेर्वरर की बात करेंगे। हुए सेक्टर 12 वहां गए, वहां भी साइट नहीं चल रही थी उसके बावजुद फिर हम यहां पर अभेपुर में यहां भी साइट नी चल रही सेक्टर 15 में और काफी परीजन हैं और काफी जो अभिवावक हैं वो काफी परिशान जरूर हैं एक पाद जानने कोशिश करते हैं हम फिलाल अभेपुर में हैं अभीपुर के तस्वीर है क्य दिखाएंगे यहां जो और शबसके बड़ान के अदिक्ट्ट काार रही है तो on-line तो नहां नहीं चल रही सुभा नहीं चल रही कभी साइट नहीं चल रही थी कल भी नहीं चल रही तो अब आपके पास कितने आ चुकी हैं आपके पास मेरे पास सर बारा फारम में भर चुकी उमें बर आज और बारा फारम में से अभी तक तो कल पूरा दिन वेबसाइट नहीं चली और आज की बात करें तो आज भी सर्वर जो है वह हॉल्डप है और जो सर्वर है वह आज भी नहीं चल पा रहा है तो फिलाल जो अग टेक्निकल डिपार्टमेंट से उसे जरावाद करें देखते हैं कि जो ऑफिस में जहां पर अफ जैसी मैं सब्मिट करता हूं तो वहाद भी सब्सके बात करते हैं तो बिल्कुल प्रेशान हो रहे हैं और बोलते भी हैं लेकिन anime सुनना पढता है गूंकि जो बातकरी जाए प्रेशाशन लाके दुरूस्ट कर дेती है लेकिन उस सेवाओं के पर खुद खरी पाती है और सिश्टम को सिखते नहीं चलाने के पहले ही कम टेस्टिंग के बावजुद विना टेस्टिंग के उन साइटों को चला दिया जाता है और बावजुद इसके आज कबीट का दौर चल कविड के दौर के दौरान के बाद यहां लंबी-लंबी लाइने लगाने का आखिर कार हक किसने किसको दिया आपको हमने दिखाया तस्वीरों में आपको गांव अभेपूर जी है गांव अभेपूर का जो मिडल स्कूल है मिडल क्लास के जो क्लास तक के जो स्कूल है सरकारी स कम दिया है अगर देखा जाए तो जिस तरह से अगर बात करी जाती है अगर उसको पूरी तरह से पूर्ण तरह से अगर पूरे हराना प्रदेश के अगर रिश्टेशन करी जाए तो पंद्रह भीज दिने पॉसिबल नहीं है कि तो पूरी तरह से जो क्रिया कलाफ होता है जो सर्वर को बनाना सर्वर के उपर सारे डाकुमेटेशन डालना सर्वर को पहले री टेस्ट करना सर्वर को पहले सुचारू रूप से चालू करके टेस्टिंग करना बावजुद इसके प्रशासन ने और सरकार हड़ान सरकार प्रदेश सरकार ने उनको सुचारू रूप से साजा जरूर करना चाहेंगे सबस्क्राइब का नाम बताएंगे पर कितने लोग परिशान हो रहे हैं उनके पास डाकूमेंट्स पूरे नहीं मिलते हैं पर सुन ले आएंगे बार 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 बलाने के बावजूद भी वह नहीं आ रही है आपको कितने बच्चे हैं अधर फिफटी सिक्सेंट आपके सेक्शन में अगर पूरे स्कूल के बात करें जाए कि जो बारास वगे आसपास बच्चे हैं उनको क्योंकि कॉविड का टाइम चल रहा है एक टाइम लिमिट भी है कि इस टाइम इतने बच्चों को बलाना कि यह करना बहुत मुझकिल है काम यह जैसे गवर्मेंट को सोचना चाहिए ना कि एक तो कविड का टाइम चल रहा है तो एक तरफ तो कहते हैं सोचल डिस्टेंस को मैंटेन करे रखिए और दूरियां बना के रखिए उपर से बीड़ कहां बारास बच्चों को परेड़े कितने बनाएं पिरेंट को बनाएं तो पिर उसमें से कुछ रही जाते हैं पचास परेंट को बलाते हैं तो पचास को बनाने में बारा दूरिज दिन लग जाएंगा टाइम दिया है सिर्फ अपना पंद्र दिन का तो सोचल डिस्टर्ब होगी से सब्सक्री जो कमियां यहां पर जो आपके उपरेटर्स की बात करे चाए जो यहां पर बैठे हैं वह काफी है पर पास नहीं है नहीं कम्प्फियूट टीचर है नहीं सिम है सिर्फ टीचर ही है थोड़ा बहुत नौलीज है हों को कुछ कुछ कर रहे हैं अक्या मतलब कोई एक्सपर्ट की बात करी जाए और एक्सफर्ट की बात करें जाये उस चीज की intent के सिलाल बात करें जाये तो किसी तरह की कोई training नहीं दी गई है और यह नहीं लोगों के जो बाद बढ़े हैं और स्यरकारी स्कूल के अंदर जो सब्सक्राइब नहीं चल रहे हैं जो पराणी एज के पिरेंट्स हैं पचास चारीस पलस के यहां उनके पास जनम परमान पत्र नहीं है सबसे बड़ी बात सरकारी विभाग के पास दौकमेटिसन की बात करिए प्रिंट आउट की बात करिजाए इंक की वात करिजाए रिफिल की बात करी जाया या फिर जो भी जरूर की चीजए प्रदेश के लाज़िस मी पर गोड़ के लिए दिखेंगे तो बनेद आपतक के लिए पंकश के साथ मैंस अनुज कुमार जाह इन जाय भारत जाय विजया